Hi guys and welcome back to the channel Deepak Yadav Education. Welcome to the daily current affairs of 15th of August 2024. तो गाइस आज है तारीख 15 अगस्त 2024 और है थर्सडे। देखेंगे आज के इंपॉर्टेंट Current Affairs को, जितने भी आज की तारीख के रेलिवेंट इश्यूज होंगे नेशनल इंटरनेशनल सभी को बहुत ही डिटेल से एनालाइज करने वाले हैं। दोस्तों ये वीडियो बीच में पॉज कर दिया था, आपको पता होगा, मैं वापस से शुरू कर रहा हूँ। आप लोगों ने बहुत प्यार दिखाया इस वीडियो को लेकर, इतने सारे मैसेजेस मेरे पास में रिसीव हुए हैं डेली बेसिस पे। जब से वीडियो बंद किया था तब से लगातार यहाँ पे यूट्यूब पर कमेंट्स भी आते हैं कि सर वो वाला वीडियो वापस से शुरू कीजिए, तो वापस से शुरू हो चुका है। तो दोस्तों दोनों वीडियोस कवर कर रहे हो, मतलब आप हर एक रिसोर्सेज को लेकर चल रहे हैं, क्योंकि मॉर्निंग में The Hindu newspaper तो अपलोड हो ही रहा है डेली बेसिस पे, उसके साथ साथ ये वाला जो वीडियो है इसमें द हिंदू, Indian Express, साथ ही साथ पीआईबी, उसके साथ Down to Earth, Live Mint, Hindustan Times, Financial Express, सभी न्यूज़पेपर्स के जितने भी रेलिवेंट आर्टिकल्स होंगे सभी को कंपाइल करके आपके सामने बहुत ही ईजी तरीके से प्रस्तुत किया जाएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट, वीडियो का लास्ट को बिल्कुल मिस मत करना, क्योंकि लास्ट में आपका टेस्ट होगा, एमसीक्यू की प्रैक्टिस करवाई जाएगी जैसे हम पहले भी करते थे। पूरे लेक्चर को अच्छे से सुनोगे, थोड़ा सा दिमाग लगा के कंसंट्रेशन के साथ में, लास्ट में टेस्ट मिलेगा उसको अटेम्प्ट करना, जो स्कोर आएगा उसको नीचे कमेंट सेक्शन में लिखना, पता चल जाएगा कि आपकी कंसंट्रेशन लेवल कहाँ पे थी। और दोस्तों इससे मेमोरी पावर भी इंप्रूव होगी, आप चीज़ों को याद रख पाएंगे। डेली क्वेश्चन सॉल्व करोगे तो एग्जाम में भी सीधा हेल्प मिलेगी। जब बैठोगे तो लगेगा यार ये काम तो मैं डेली कर रहा था, डेली क्वेश्चन लगा रहा था, क्योंकि प्रीलिम्स का टेस्ट आप शुरू से लेकर दे सकते हैं, स्टार्टिंग से ही दे सकते हैं। तो Current Affairs भी पढ़ो, टेस्ट भी दो डेली इस लेक्चर में। बाकी अगर आपको इस लेक्चर का पीडीएफ वगैरह चाहिए तो फटाफट टेलीग्राम पर जाओ, वहां पे जाके सर्च बॉक्स में लिखना Deepak Yadav education UPSC. As you can see guys आपको ये वाला चैनल मिल जाएगा, इस पर क्लिक करना और जाकर इस चैनल को ज्वाइन कर लेना। यहाँ से आप डेली बेसिस पे इस लेक्चर के पीडीएफ को डाउनलोड कर पाओगे। तो शुरुआत करते हैं। सबसे पहले तो दोस्तों हैप्पी इंडिपेंडेंस डे सभी लोगों को, स्वतंत्रता दिवस की हार्दिक हार्दिक शुभकामनाएं। तो दोस्तों 15 अगस्त हमारे लिए सभी के लिए बहुत ज़रूरी है, इसको सेलिब्रेट करना, इसको मनाना, क्योंकि आज ही के दिन हमारा देश या हमको आज़ादी मिली। नाउ अब बात आती है अपने सेशन की। आज का सबसे पहला आर्टिकल एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा रेलिवेंट होने वाला है, जीएस पेपर नंबर थ्री के पॉइंट ऑफ व्यू से, वन के पॉइंट ऑफ व्यू से। दोस्तों यहाँ पे आपको पता होगा कई सारी ट्राइबल कम्युनिटीज़ को लेकर यूपीएससी क्वेश्चन पूछ चुका है। याद दिलाऊं तो ओंगे ट्राइब के बारे में पूछा ही नहीं पूछा है क्वेश्चन, ऐसे कई सारे ट्राइबल कम्युनिटीज़ के बारे में सवाल आया हुआ है। तो अभी के समय पर जोआंगा ट्राइब चर्चाओं में है, तो इस ट्राइबल कम्युनिटी के बारे में बेसिक चीज़ें जानेंगे। पहले हम ये समझ लेते हैं कि खबरों में क्यों है, यानी न्यूज़ क्या निकल कर आ रही है हमारे पास में।
दोस्तों खबर आपके सामने है। जो डिस्ट्रिक्ट लेवल कमेटी है ओडिशा के क्योंझर की, तो ये बहुत सारी परेशानियों से गुजर रहे थे। जो इनके राइट्स हैं, जो हक मिलते हैं इनको फॉरेस्ट राइट एक्ट के माध्यम से, वो मिल नहीं पा रहे थे। तो जितने भी हर्डल्स थे उनको क्लियर कर लिया है इन्होंने, क्लियर करने के बाद में उन सब चीज़ों को प्राप्त किया है। तो जुआंगा ट्राइब को बहुत सारे राइट्स मिले हैं इस समय पर, इस वजह से चर्चा में है। मैं आपको बता दूं दोस्तों, जुआंगा ट्राइब एक प्रकार की पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप है, यानी पीवीटीजी है। मैं आप लोगों से एक क्वेश्चन पूछूंगा, अभी रुको। सबसे पहले ये जान लो पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप क्या होता है। ये वो ट्राइबल कम्युनिटीज़ होती हैं जो कि लगातार कम होती चली जा रही हैं, इनका जो ग्रुप है उसमें संख्या कम हो रही है, लोग काफ़ी पीछे हैं दूसरे ट्राइबल कम्युनिटीज़ के कंपैरिजन में, तो उनको हम बोलते हैं पीवीटीजी। नाम से पता चला है पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप। अच्छा, हमारे देश में टोटल कितने पीवीटीजी हैं बताओ फटाफट नीचे कमेंट सेक्शन में। बहुत ही सिंपल सवाल पूछा है मैंने आपसे, ठीक है। तो जितने भी हैं फिलहाल उसमें से एक जुआंगा भी ट्राइब है, ध्यान रखना, इसको जुआंगा या जुआंग ट्राइब के नाम से भी जानते हैं। इंडिजीनियस कम्युनिटी है भारत के अंदर, स्पेशली ओडिशा के क्योंझर डिस्ट्रिक्ट में करंट समय पर ये रहते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख पाओगे ये है हमारे भारत का नक्शा, ये है यहाँ पर ओडिशा। ओडिशा कई सारे स्टेट्स के साथ में बाउंड्रीज को शेयर करता है। फॉर एग्जाम्पल नॉर्थ में है वेस्ट बंगाल, देन उसके बाद में है झारखंड, देन वेस्टर्न साइड में है छत्तीसगढ़, ईस्टर्न साइड में है बे ऑफ बंगाल और सदर्न साइड में आपका आता है आंध्र प्रदेश। तो ये सभी स्टेट्स हैं जिनके साथ में बाउंड्रीज को शेयर करता है ओडिशा। यहीं पर एक डिस्ट्रिक्ट है क्योंझर डिस्ट्रिक्ट, वहीं पर ये कम्युनिटी रहती है। जैसा मैंने आपको बताया पर्टिकुलरली वल्नरेबल ट्राइबल ग्रुप कितनी है ये तो आपको बताना है। दोस्तों जितने भी पाई जाती हैं पीवीटीजी उसमें से 62 ट्राइब्स आपको देखने को मिल जाएंगी ओडिशा के अंदर में, ठीक है। मतलब ये 62 पीवीटीजी नहीं है, 62 अलग अलग ट्राइबल कम्युनिटी हैं, क्योंकि हमारे देश में सबसे ज़्यादा ट्राइबल कम्युनिटी ओडिशा में पाई जाती हैं। इस इन सभी ट्राइबल कम्युनिटीज में से 13 पीवीटीजी ओडिशा की हैं और इन 13 पीवीटीजी में से दोस्तों एक लौती ये जुआंगा ट्राइब है जो यहाँ पर ओडिशा के अंदर में देखने को मिलती है। तो उन 13 में से एक ये भी है। सिंपल, इतना क्लियर हो गया। अब आगे की बात सुनिए। ओरिजिनली अगर हम देखेंगे तो इन जुआंगा की जब हम बात कर रहे हैं तो इनको हम पतवास के नाम से भी जानते हैं। क्यों? इनका जो पुराने ज़माने का पहनावा हुआ करता था, जो पत्ते होती थी उसका स्कर्ट वगैरह बनाते थे, तो क्लॉथिंग के बेसिस पे वो यहाँ पर इनका नाम दिया गया, पतवास रख दिया गया, है ना, क्योंकि पत्ते का इस्तेमाल कर रहे थे। अब क्या हुआ, ये जो जुआंग कम्युनिटी है दोस्तों, धीरे धीरे करके इन्होंने क्लॉथिंग को अपनाना शुरू किया। अभी लोकल मार्केट्स में जो भी यहाँ पर क्लॉथ अवेलेबल होता है उसको यहाँ पर ये वेयर कर रहे हैं। भाषा की बात करेंगे तो जुआंग मुंदारी ये एक पर्टिकुलर भाषा है जो कि यहाँ पे बोला जाता है ऑस्ट्रो एशियाटिक लैंग्वेज फैमिली से बिलोंग करती है। ऑक्यूपेशन की बात करेंगे, यानी कि जुआंग ट्राइब के जो लोग हैं ये क्या करते हैं, कैसे कमा के खाते हैं।
तो ओरिजिनली अगर हम देखेंगे तो ज़्यादातर शिफ्टिंग कल्टीवेशन खेतीबाड़ी करते हैं, है ना। अभी यहाँ पर दो सेटल्ड एग्रीकल्चर होता है उसकी तरफ शिफ्ट हो रहे हैं, क्योंकि शिफ्टिंग कल्टीवेशन में बार बार आपको जगह बदलनी पड़ती है। अभी क्या है, धीरे धीरे लोग एक ही जगह पर फिक्स बेसिस पर एग्रीकल्चर कर रहे हैं। हंटिंग को कभी कभी मतलब ओकेजनली ऐसा होता है कि शिकार वगैरह भी करते हैं ये, है ना। फिलहाल अभी के लिए अगर आप देख पाएंगे शिकार वगैरह ज़्यादातर होता नहीं है, तो इसलिए जो टोकरी वगैरह होती है, बास्केट्स होती हैं, उनको बनाने का काम करते हैं। उसके अलावा कंघियाँ वगैरह बनाते हैं, उसको सजाते हैं। तंबाकू रखने के, सिगरेट रखने के जो केसेस होते हैं वो ये बनाते हैं, है ना। इन सब चीज़ों को बनाकर अपनी इनकम वो गेन कर रहे हैं, अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं। अब दोस्तों इन जोआंग ट्राइब कम्युनिटी की जब बात करते हैं तो मान लो इनके बीच का कोई विवाद है, वो कहाँ जाएगा, कोर्ट में जाएगा, क्या होगा। वैसे इनका अपना एक पॉलिटिकल काउंसिल भी होता है, ध्यान रखिए। जो पॉलिटिकल काउंसिल बनेगा, पूरा काउंसिल, उसके एक लीडर होंगे, वो होंगे प्रधान। प्रधान एक फॉर्मल हेडमैन होते हैं इस पॉलिटिकल काउंसिल के। ये जो पोस्ट है दोस्तों एक सीनियर व्यक्ति को दी जाती है जिसको अच्छा खासा एक्सपीरियंस होता है। तो जितने भी गांव के लोग होते हैं वो सब मिलकर उस व्यक्ति को चुनकर इस प्रधान के पद पर बैठाते हैं। अब एक्सपेक्टेड ये होता है कि जो ये प्रधान है ये फाइनल डिसीजन लेता है। हमारे बार बार जैसे जितने भी मैटर्स होते हैं, सेकुलर मैटर्स होते हैं, उनमें सब प्रधान डिसीजन देता है अपना। पॉपुलेशन की बात करेंगे तो जोआंग ट्राइबल कम्युनिटी जो अभी के समय पर ओडिशा के क्योंझर डिस्ट्रिक्ट में है, इनकी संख्या लगभग दोस्तों सैंतालीस हज़ार के आसपास है, forty seven thousand hundred and ninety five, सैंतालीस हज़ार पंचानवे के आसपास ये लोग हैं। ये मैं आपको 2011 का जो जनगणना हुई थी उसके बेसिस पे बता रहा हूँ। हो सकता है पॉपुलेशन बड़ी भी हो सकता है कम भी हो, वो लेटेस्ट सेंसस के बाद ही पता चलेगा। ठीक है, क्लियर हो गया। I hope आपको बहुत अच्छे से हर एक पॉइंट समझ में आ चुका है। कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में आएगा, तैयार हो भाई उस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आप। चलिए article number second, again very very important topic, Pinaka M K three. आपको याद होगा आज से दो दिन पहले द हिंदू के वीडियो में मैंने पढ़ाया था, इवन थंबनेल भी लगाया था। आर्टिकल क्योंकि इंपॉर्टेंट है इस वजह से हमें डिस्कस करना भी जरूरी है। तो चर्चाएं क्या हो रही हैं? खबर यह है कि defence research and development organisation current समय पर भारत को यहाँ पर एक नया वेपन देने की तैयारी कर रहा है। बेसिकली काम चल रहा है पिनाका एम के थ्री पर। पिनाका क्या है? पिनाका एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है। यहाँ पे आप देख पाएंगे दोस्तों, ये है टाट्रा ट्रक, इसके ऊपर ये पूरा लॉन्चर सिस्टम तैयार किया गया है। ये वहाँ पे बोला जा रहा है मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर, यानी कई सारे रॉकेट्स एक साथ यहाँ पे लॉन्च कर सकता है। एक ट्रक पर छः रॉकेट्स होते हैं, सॉरी बारह रॉकेट्स होते हैं। दो पे आप देख पाएंगे तो इस तरीके से अगर आप दोनों को मिला देंगे तो चौबीस हो जाएंगे। तो मतलब ये कह सकते हो एक साथ दोनों को लॉन्च करें तो चौबीस रॉकेट एक साथ हम दाग भी सकते हैं। ये ताकत है पिनाका की। पिनाका को डिज़ाइन किया है हमारे डीआरडीओ की ही एक लैबोरेटरी है जिसका नाम है armament research and development establishment. इन्होंने यहाँ पर इसको रेडी किया। तो पिनाका का काम क्या है? बहुत ही ज़्यादा घातक तरीके से जो दुश्मन होता है उनके टारगेट्स होते हैं उनको आराम से हिट कर सकता है। उनका व्हीकल हो गया, उनका कम्युनिकेशन सेंटर हो गया, एयर टर्मिनल कॉम्प्लेक्स हो गए, वहाँ सभी जगह को ये दोस्तों मिसाइल्स हिट कर सकती हैं।
नाउ पिनाका का फीचर क्या है? फीचर यह है कि इसमें ढेर सारे रॉकेट्स एक साथ लॉन्च कर सकते हैं। एक सेट में छः हैं, फिर छः छः करके दो सेट यहाँ पे लगा दिए जाते हैं एक ट्रक पर, और ऐसे ही पूरा सेट लगा दिया जाएगा दूसरे ट्रक पर। तो एक साथ ढेरों रॉकेट आप लॉन्च कर पाएंगे। अभी के समय पर दोस्तों बताया जाता है कि पिनाका रॉकेट की जब हम बात करते हैं तो दुश्मन के टैंकर वगैरह को उड़ाना हो उसमें भी यहाँ पर इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। इस पूरे सिस्टम को बनाकर जो टाट्रा ट्रक होता है उसके ऊपर रखकर तैयार किया जाता है, फिट किया जाता है। तो कहने का मतलब है पिनाका रॉकेट को हम इधर से उधर भी ले जा सकते हैं, जहां पर ट्रैवल करने का मन हो वहां पर। भारत के पास में ऑलरेडी कई सारे प्रकार के वर्जन्स हैं पिनाका के। Pinaka M K one, M K one basically यहाँ पे उसकी रेंज है केवल 48 किलोमीटर्स। दुश्मन 48 किलोमीटर की दूरी पर है तो आप पिनाका एम के वन यूज़ कर सकते हैं। वैसे ही दोस्तों यहाँ पे अपने पास पिनाका एम के टू है जिसकी रेंज 90 किलोमीटर है। ऐसे यहाँ पर एम के वन का एक एनहेंस वर्जन है जिसकी रेंज 60 किलोमीटर्स है। लेकिन अभी क्या हो रहा है, एम के वन भी है, एम के टू भी है। अभी यहाँ पे दोस्तों एम के थ्री तैयार हो रहा है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। एम के थ्री पिनाका का सबसे एडवांस वर्जन होने वाला है और एम के थ्री के भी दो वेरिएंट्स तैयार करे जाएंगे। जो पहला वेरिएंट होगा इसकी रेंज दोस्तों 120 किलोमीटर के आसपास होगी और हो सकता है इससे ज़्यादा भी हो। दूसरा वाला जो होगा इसकी जो रेंज है वो 300 किलोमीटर्स के आसपास होगी। तो रेंज को बढ़ाने के ऊपर में एक स्पेशल फोकस किया जा रहा है, ठीक है। तो स्पीड जो है पिनाका एम के थ्री की वो भी ज़्यादा होने वाली है, यानी खतरनाक तरीके से दुश्मन को तबाह करने की ताकत रखता है। पिनाका एम के थ्री जो होगा ये किसी भी पर्टिकुलर वेदर में, कैसी भी वेदर कंडीशन क्यों ना हो, सभी जगह पर मतलब इस तरीके से बनाया गया, चाहे बारिश हो, दोपहर हो, रात हो, कैसा भी टाइम हो, आराम से ये सटीक तरीके से वर्क करेगा, ठीक है। चलिए आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल की तरफ। अगला article GS paper number three economy के साथ में आप लिंक कर पाएंगे। लेकिन आगे बढ़ने से पहले मेक श्योर करें वीडियो पे लाइक के बटन को प्रेस करें। 2000 लाइक्स का टारगेट है उसको पूरा करो दोस्तों। यहाँ पर बात हो रही है इनकम टैक्स अपीलेट ट्राइब्यूनल के बारे में। तो क्या है ये अपीलेट ट्राइब्यूनल, आइए मैं आपको समझाता हूँ बहुत ही आसान शब्दों में। रिसेंटली यहाँ पर अपीलेट ट्राइब्यूनल के अंदर एक मैं मैटर गया जिस वजह से यहाँ पर ये चर्चा में। देखिए पहली चीज़ ये समझिए, जो ट्राइब्यूनल होता है ना वो हमारे कोर्ट की तरह होता है। कई बार बताता हूँ, जैसे हमारा कोर्ट वर्क करता है, हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट, जजेस होते हैं, न्याय देने का काम कर रहे हैं, उसी तरीके का काम ट्राइब्यूनल का भी होता है। अब ये है इनकम टैक्स अपीलेट ट्राइब्यूनल, यानी इनकम टैक्स से संबंधित जो डिस्प्यूट, जो भी मैटर होंगे उसकी अपील इस पर्टिकुलर ट्राइब्यूनल में आप कर सकते हैं, समझ गए। तो ये क्या है, एक क्वासी जुडिशियल इंस्टीट्यूशन, यानी आधा जुडिशरी वाला सिस्टम यहाँ पे चलने वाला है। इसको बनाया गया था 1941 में जनवरी के मंथ में, और स्पेशली किस चीज़ को लेकर डील करता है, जैसे मैंने आपको बताया, जो हमारे डायरेक्ट टैक्सेस होते हैं है ना। जो टैक्सेस हैं आपको पता है ना, देखो टैक्स दो प्रकार के होते हैं, एक होता है डायरेक्ट और एक होता है इनडायरेक्ट। अब इनडायरेक्ट टैक्स तो हर कोई व्यक्ति पे करता है, जैसे आपका जीएसटी हो गया, हर कोई इंसान दे रहा है। डायरेक्ट टैक्स ज़्यादा इनकम वाले लोग दे रहे हैं, जैसे डायरेक्ट मतलब इनकम टैक्स हो गया आपका। तो इनकम टैक्स से संबंधित मान लो आपका कोई पर्टिकुलर इशू है, आप चाहते हैं उसे अपील करना, तो आप इस वाले ट्राइब्यूनल में अपील कर सकते हैं। इस पर्टिकुलर ट्राइब्यूनल की शुरुआत 1941 में हुई, जिसमें यहाँ पर छः मेंबर्स को बैठाया गया, तीन बेंच बनाई गई, एक बेंच को दिल्ली में, एक कोलकाता में, एक मुंबई में। अब क्या हुआ, नंबर ऑफ बेंचेस धीरे धीरे करके बढ़ गई हैं, क्योंकि वो समय 1941 का था, आज 2024 में है हम, तो चीज़ें इंप्रूव हुई हैं लगातार। आज दो बेंचेस हैं जो कि 27 अलग अलग बड़े बड़े शहरों में यहाँ पर इस इनकम टैक्स अपीलेट ट्राइब्यूनल के बेंचेस बनी हुई हैं। तो जितने भी यहाँ पर बड़े शहर हैं जहाँ पे हाई कोर्ट के फीचर्स हैं, ऑब्वियस सी बात है, वहाँ वहाँ पर ये ट्राइब्यूनल्स प्रेजेंट हैं दोस्तों। जो हर एक बेंच है उसमें एक अकाउंटेंट मेंबर भी होता है और एक जुडिशियल मेंबर भी होता है, क्योंकि मान लो क्योंकि टैक्स से रिलेटेड केस है तो केस तो जज देख लेगा, ठीक है, लेकिन टैक्स से संबंधित जो बात है वो समझाएगा कौन? एक अकाउंटेंट होना भी तो ज़रूरी है ना। तो accountant member and judicial member दोनों की रिक्वायरमेंट होती है इस बेंच में। अब जो प्रेसिडेंट होता है इस ट्राइब्यूनल का, वो एक बेंच बनाता है इन्हीं ट्राइब्यूनल के मेंबर्स को मिलाकर। कुछ केसेस में एक स्पेशल बेंच ही बनाई जा सकती है जहाँ पे तीन या ज़्यादा मेंबर्स को लिया जा सकता है, ताकि जो अपील है उनको जल्द से जल्द सुनवाई की जा सके। ठीक है, तो कहने का मतलब है टैक्स से संबंधित जितने भी डिस्प्यूट्स होंगे, जितने भी विवाद होंगे, वहाँ पर यह पर्टिकुलर ट्राइब्यूनल न्याय देने का काम करेगा। क्लियर हो गया? तो आपको यहाँ पर ट्राइब्यूनल का वर्क समझ में आ गया क्या काम है। अब देखो दोस्तों, जो इनकम टैक्स एक्ट है 1961 वाला, इसके तहत जो भी अपील होती है उसको भी देखने का काम करेगा ये ट्राइब्यूनल। ट्राइब्यूनल फंक्शन कैसे करता है? Ministry of law and justice के अंडर में काम करता है। अब क्वेश्चन यह है, अपील कौन करेगा? यहाँ पे फाइल अपील करनी है ना, तो कौन कर सकता है? तो ये जो टैक्स अपील है दोस्तों, ये कोई भी टैक्स पेयर जो टैक्स पे करता है, सिंपल सी बात है, डायरेक्ट टैक्स के कोई संबंधित मुद्दा है तो उसी का होगा जिसने टैक्स पे किया है। तो कोई टैक्स पेयर है, अब मान लीजिए यहाँ पे कोई नियम है या कोई और इशू हो गया है उसके साथ में, है ना, अथॉरिटी से सॉल्व नहीं हो रहा है, तो वो क्या करेगा, इस पर्टिकुलर मामले को एज अ अपील के तौर पर ट्राइब्यूनल में लेकर जाएगा। तो ये जो अपील है इस ट्राइब्यूनल के सामने जनरली एक टैक्स पेयर के थ्रू ही फाइल की जाती है। ठीक है, पहले मामला मामला कहाँ पे जाएगा? कमिश्नर ऑफ इनकम टैक्स के पास में, वहाँ से पास हुआ, बाद में ये अपील लिख कर देंगे। या दूसरा मुद्दा, यानी सिमिलरली क्या होता है, ऐसे ही बिल्कुल सेम तरीके से जो इनकम टैक्स डिपार्टमेंट है वो भी फाइल कर सकता है, यानी कि एक टैक्स पेयर जो है जो सीधा टैक्स पे कर रहा है वो भी अपील फाइल कर सकता है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट भी अपील फाइल कर सकता है कमिश्नर ऑफ इनकम टैक्स के ऑर्डर के अगेंस्ट में, कि इस कमिश्नर ने कोई ऑर्डर दिया, आप सहमत नहीं हो, अपील कर दो ट्राइब्यूनल में। अब जो ये ऑर्डर्स जितने भी पास होते हैं इस ट्राइब्यूनल के माध्यम से वो फाइनल होते हैं। ट्राइब्यूनल जो कह देगा वो फाइनल है। हाँ, थोड़ी बहुत यहाँ पर अगर कोई सिचुएशन बिगड़ती है तो यहाँ पर अपील को थोड़ा हाई कोर्ट में लेकर जा सकते हैं, लेकिन कुछ सीमित कंडीशंस में।
ठीक है, क्लियर हो गया। तो ये है ट्राइब्यूनल की ताकत। आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगले आर्टिकल में बात हो रही है होवर फ्लाइज के बारे में। ये जो आप देख पा रहे हो ये मधुमक्खी नहीं है, ये जो हमारी बीज होती है मधुमक्खी की तरह लग रहा है ना देखने में, लेकिन ये उससे अलग है, ये होवर फ्लाइज। अब ये चर्चाओं में है। चर्चाओं में रहने के पीछे का रीज़न क्या है, न्यूज़ पढ़िए। रिसेंटली कश्मीरी जो साइंटिस्ट है उन्होंने तीन अलग अलग प्रजातियां इन होवर फ्लाई की डिस्कवर की हैं, जिस वजह से ये होवर फ्लाई चर्चा में है। तो होवर फ्लाई के बारे में कुछ बेसिक फैक्ट्स पता होने चाहिए, specially for your prelims. Hover flies को कई बार हम फ्लावर फ्लाइज भी बोलते हैं, क्योंकि फूल के आसपास ये मंडराती रहती हैं, घूमती रहती हैं, इस वजह से यहाँ पर इसको होवर फ्लाई का नाम दे दिया गया। ठीक है, ये उस पर्टिकुलर फैमिली से बिलोंग करती है जिसमें 6000 से ज़्यादा प्रजातियाँ आती हैं अलग अलग कीड़ों की। ठीक है, अब दोस्तों यहाँ पे अगर आप देख पाएंगे ये जो होवर फ्लाई है वैसे दुनिया भर में पाई जाती है, स्पेशली जो हमारे टेम्परेट रीजन है, ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट्स हैं, वहाँ भी पाई जाती हैं। होवर फ्लाइज में जैसे मैंने बोला येलो कलर की रिंग्स मार्किंग्स नजर आएंगी, ऐसे यहाँ पर आप देख पाओगे येलो कलर की बॉडी पर रिंग्स बनी है नहीं बनी है, येलो ब्लैक कलर का यहाँ पर ये एक कॉम्बिनेशन सा बना हुआ है यहाँ पे। तो ये बात हो गई होवर फ्लाइज की। उसके अलावा जैसे मैंने बोला जो हमारी वॉस्प होती है, मधुमक्खियाँ होती हैं, देखने में तो ऐसा सिमिलर सा लग रहा है, लेकिन अगर आप डिफ्रेंसिएशन करोगे तो बहुत फ़र्क है दोनों में। ठीक है, इनकी यहाँ पर सिंगल पेयर ऑफ विंग्स आती हैं, जैसे यहाँ पर मेंशन करोगे तो यहाँ पर आप देख पाओगे इनकी केवल एक विंग्स है, विंग्स के ऊपर कई सारी वीन्स भी बनी हुई हैं, नसें यहाँ पर आपको देखने को मिल जाती हैं। तो थोड़ा बहुत इस प्रकार से डिफ्रेंसिएशन है। तो अब ये जो होवर फ्लाई की स्पीशीज़ होती हैं दोस्तों, ये छोटे साइज़ में भी होती हैं, बड़े साइज़ में भी होती हैं। इनके हेरी ब्लैक कलर्स भी आपको येलो कलर के भी यहाँ पर ये देखने को मिल जाती हैं, है ना। एंटीनाज देखने को मिलेगा, आंखें देखो ये रहे इसके दो एंटीना, और आंखें जो है काफ़ी बाहर से निकली हुई हैं, दो बड़ी बड़ी। तो ये इनकी पहचान है। बाकी इसके फ़ायदे भी काफ़ी सारे हैं, क्योंकि होवर फ्लाई में जो एडल्ट होता है ना, हमारे नेक्टर, पोलन, इन सबको यहाँ पर ये फीड करता है, जो कि एज अ इंपॉर्टेंट पॉलिनेटर का काम करता है, है ना। फिर उसके अलावा बात ये भी है कि ये जो पर्टिकुलर होवर फ्लाई होती है, इसकी मतलब कई सारी और भी स्पीशीज़ हमको देखने को मिल जाती हैं। उसके अलावा हमारा ये वाली प्रजाति दूसरे और छोटे छोटे नरम से जो इंसेक्ट होते हैं, छोटे छोटे कीड़े होते हैं, उनको ये खाने का काम करती है, है ना। तो वहाँ पे ये अपना उस तरीके से न्यूट्रिएंट को पूरा करती है अपने बॉडी में। चलिए आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पे। आज का थंबनेल वाला आर्टिकल आपने देखा होगा कि भाई एक स्टैचू मिला है अंडर वाटर, पानी के अंदर, वो भी इटली के अंदर। तो दोस्तों वो जो स्टैचू मिला है ना, वो इसी झील के अंदर मिला है जिसका नाम है लेक बोलसेना। तो अभी के समय पर ये चर्चा में है, तो चलिए समझते हैं लेक बोलसेना के बारे में बेसिक चीज़ों को। उससे पहले न्यूज़ में आपको बता ही चुका हूँ, एंशिएंट क्ले फिगर मिला है और ये फिगर बहुत पुराना है, लगभग बताया जा रहा है तीन हज़ार साल पुराना, आयरन एज के समय से बिलोंग करता है, जो कि लेक बोलसेना में पाया गया। और मैं आपको बताऊं, लेक बोलसेना एक प्रकार की वॉल्केनिक लेक है। अब जो वॉल्केनिक लेक है दोस्तों, ये जीएस पेपर नंबर वन ज्योग्राफी का कॉन्सेप्ट है। आगे मैं आपको बताऊंगा वॉल्केनिक लेक होती क्या है, ये कहाँ पर है। अभी इस समय पर लेक बोलसेना इटली में है, क्वेश्चन आपसे बन सकता है। और ध्यान रखिए ये पूरे यूरोप की सबसे बड़ी वॉल्केनिक लेक है, जिसका एरिया लगभग 113.5 स्क्वायर किलोमीटर्स में फैला हुआ है।
तो यूरोप का यह है दोस्तों इटली, यह है इसकी कैपिटल रोम, आसपास कई सारे कंट्रीज़ हैं, एड्रियाटिक सी है, टायरेनियन सी है, नीचे मेडिटेरेनियन सी है। तो इटली का एक बहुत बड़ा हिस्सा एज अ पेनिनसुला के तौर पर देख सकते हैं कि भाई तीन साइड से पानी से घिरा हुआ है। यहीं इटली में वॉल्केनो है, उसके ऊपर यहाँ पे ये लेक बनी हुई है, झील बनी हुई है जिसका नाम है लेक बोलसेना। ठीक है, अब जो ये झील बनी है दोस्तों, इसका फॉर्मेशन लगभग कह सकते हैं 3,70,000 साल पहले यहाँ पर देखने को मिला, जब एक वॉल्केनो था, एक ज्वालामुखी जिसका नाम है वुल्सिनी। तो वुल्सिनी जो वॉल्केनो है दोस्तों, ये विस्फोट हुआ, इरप्ट हुआ, जिसकी वजह से ऊपर एक गड्ढा हुआ, कैल्डेरा बना। यानी देखो, एक होता है क्रेटर, इस तरीके का गड्ढा, ये हो गया आपका कैल्डेरा। यानी वॉल्केनो में इस तरीके का ये कैल्डेरा बन जाता है विस्फोट के बाद में और इसमें पानी भर जाता है। एक और फोटो दिखाऊं तो कुछ इस प्रकार से, ये आप देख पाओगे वॉल्केनो का ऊपर का हिस्सा, इसमें पानी भरा है, तो ये भी इस तरीके से झील है, तो ये वॉल्केनिक लेक कहलाती है। उसी तरीके की यहाँ पर जो वल्सिनी वॉल्केनो है, इसमें यह झील बनी हुई है, लेक बोलसेना, जिसके अंदर अभी रिसेंटली वो फिगर मिली है, जिस वजह से चर्चाओं में है। ठीक है, बाकी आगे आते हैं। एक कॉन्सेप्ट और है आपका ज्योग्राफी का कि सर ये वॉल्केनिक लेक क्या होती है। वॉल्केनिक लेक दोस्तों यहाँ पर एक वाटर बॉडी है जो कि हमारे ऊपर वॉल्केनो के ऊपर, ज्वालामुखी के ऊपर एक गड्ढे की तरह यहाँ पर एक क्रेटर बना हुआ है। क्रेटर कह लो, कैल्डेरा कह लो या वॉल्केनिक डिप्रेशन कह लो, ये एरिया धंस सा गया है, इसमें पानी भर गया है, तो एज अ लेक के तौर पर यह काम कर रहा है। ठीक है, क्लियर हो गया। आगे आते हैं, नाउ नेक्स्ट आर्टिकल पर आते हैं। अगला आर्टिकल दोस्तों GS paper number three defence and security के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। बात हो रही है एक्सरसाइज मित्र शक्ति के बारे में, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। अब की बार यूपीएससी के 2024 के प्रीलिम्स में एक्सरसाइज मित्र शक्ति पूछ लिया गया था। तो ये एक अभ्यास ऐसा है जो भारत और श्रीलंका के बीच में होता है, प्लीज इसको ध्यान रखिएगा। अब और क्या क्या ध्यान रखना है ये समझिए। तो ये एक जॉइंट एक्सरसाइज है दोनों देशों के बीच में। ये श्रीलंका के सदर्न प्रोविंस के अंदर में हो रहा है करंट समय पर। जॉइंट अभ्यास है, ध्यान रखना देशों के नाम, भारत की आर्मी और श्रीलंका की आर्मी के बीच में अभ्यास चल रहा है। इस बार का जो ये अभ्यास है ये 10वां एडिशन है और इसमें हमने भारत की आर्मी का जो राजपूताना राइफल्स है उसके 120 सोल्जर भेजे हैं इस अभ्यास में पार्टिसिपेट करने के लिए। इस साल का जो ये अभ्यास है यहाँ पे स्पेशल फोकस रखा गया है कि कैसे भारत और श्रीलंका मिलकर सेमी अर्बन एनवायरनमेंट में ऑपरेशन चला सकते हैं, जॉइंट ऑपरेशन चलाना हो तो हम कैसे चला सकते हैं, आपस में एक दूसरे के साथ में स्किल्स, एक्सपीरियंस, अपनी बेस्ट प्रैक्टिस को शेयर किया। प्लस इस कोलेब्रेशन से दोनों देशों के डिफेंस रिलेशन इंप्रूव होंगे और एट the last दोनों देशों की जो आर्मी की एबिलिटीज़ है वो इंप्रूव होंगी। कोई सिक्योरिटी चैलेंज है, आपस में मिलकर मान लो कभी ऐसा सिचुएशन आता है कि आतंकवाद से लड़ना हो तो उसकी तैयारी पहले से होती है। इन एक्सरसाइज में यही तो तैयारी की जाती है कि आगे भविष्य में कोई प्रॉब्लम आती है तो हम कैसे साथ मिलकर काम करेंगे।
तो टेररिज्म से लड़ना है, अर्बन वॉरफेयर से लड़ना है, तो साथ में मिलकर कैसे ये वर्क कर सकते हैं उसको लेकर ऑलरेडी ये जो अभ्यास है वो चल रहा है। बाकी मैंने आपको बताया ये जो इससे क्या होगा, दोनों देशों के डिफेंस रिलेशन इंप्रूव होंगे, कोऑर्डिनेशन इंप्रूव होगा दोनों देशों की आर्मी के बीच में। चलिए आगे आते हैं नेक्स्ट आर्टिकल पर। अगला आर्टिकल हमारा जीएस पेपर नंबर टू हेल्थ के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी रेलिवेंट है। बात हो रही है ट्राइकोफाइटन एंडोटेने के बारे में। ये क्या है दोस्तों, ये एक पर्टिकुलर बीमारी है। जैसे आपने नाम सुना होगा, रिंग वॉर्म का नाम सुना होगा। रिंग वॉर्म होता है ना, ऐसे रैशेस सी हो जाती हैं बॉडी स्किन के ऊपर में और ये फैलती रहती हैं फैलती रहती हैं। तो इसकी एक बहुत वर्स कंडीशन है ये ट्राइकोफाइटन एंडोटेने, है ना। रिंग वॉर्म क्यों बोलते हैं इसे? रिंग वॉर्म बेसिकली एक फंज, फंजाई इन्फेक्शन होता है और उस इन्फेक्शन की वजह से ऐसे रिंग के फॉर्म में, है ना, ये छल्ले के फॉर्म में आपके बॉडी के ऊपर में रैशेस होनी शुरू हो जाती हैं, जिसमें खुजली होती है धीरे धीरे, और ये फैलता रहता है फैलता रहता है। तो अभी क्या हो रहा है दोस्तों कि ये जो हमारा फंगल इन्फेक्शन है, क्या क्या है जिसका नाम है ट्राइकोफाइटन, ये भी एक फंगल इन्फेक्शन है, इसके केसेस बढ़ रहे हैं। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि नॉर्मल सा होता है, कई बार ऐसे दांत वगैरह हो जाता है, लोग ठीक कर लेते हैं। प्रॉब्लम यह है कि यहाँ पे ये ड्रग रेजिस्टेंट फंगल इन्फेक्शन फैल रहा है, ऐसा इन्फेक्शन फैल रहा है जिसके ऊपर दवाई भी काम नहीं कर रही है। ये इंडिया में करंट समय पर एक चिंता का विषय बन रहा है। तो क्या है ट्राइकोफाइटन एंडोटेने, आओ समझते हैं। ये एक प्रकार का डर्मेटोफाइट है, यानी जिसको हम रिंगवॉर्म बोलते हैं या जॉक इच के नाम से ही बोलते हैं। एक ऐसा इन्फेक्शन, एक ऐसा फंगस जो बॉडी के अंदर इस तरीके से दांत बना देता है, सर्कल के फॉर्म में, रिंग के फॉर्म में, इस वजह से रिंगवॉर्म बोल देते हैं। सबसे पहली बार ये केस इंडिया में पाया गया। बाद में ये फंगस दोस्तों आज के समय पर दुनिया भर के कई सारे देशों में फैल चुका है। ये जो फंगस है ये बिलोंग करता है जेनोटाइप एट से, ठीक है। और उसके बाद बोला जा रहा है कि यहाँ पर कई बार आप जो भी क्रीम वगैरह होती है वो यूज़ करते होंगे ऊपर इस इसकी खुजली वगैरह मिटाने के लिए, तो कई बार आप अगर इसका गलत उपयोग कर रहे हैं, इनअप्रोप्रिएट तरीके से यूज़ करते हैं या मिस यूज़ करते हैं, तो इससे असर बुरा भी हो सकता है, इससे आपकी प्रॉब्लम्स और बढ़ भी सकती हैं, इतनी बढ़ जाएंगी कि बहुत मुश्किल हो जाएगा बाद में उस रिंगवॉर्म को ठीक कर पाना। तो रिंगवॉर्म के केसेस में कई सारी चुनौतियां भी हमारे सामने, लेकिन इसके कुछ लक्षण भी नजर आते हैं। यानी कि अगर मान लो कोई पेशेंट है, उसके अंदर में इस प्रकार के रैशेस बनने लगते हैं और वो रैशेस के ऊपर कई बार वो उल्टी सीधी दवाइयाँ खा लेता है, जिसकी वजह से उसकी स्किन और ज़्यादा ख़राब हो जाती है, है ना। कई बार यहाँ पे उस इन्फेक्शन को लेकर प्रॉपर ट्रीटमेंट नहीं लेता, मिस डायग्नोसिस हो जाता है, उसकी वजह से आप गलत ट्रीटमेंट दे देते हैं और गलत ट्रीटमेंट की वजह से उसका इन्फेक्शन भयंकर हो जाता है या भयानक रूप ले लेता है। फिर एक इंसान के खाल पर यह पूरी तरह से रिंगवॉर्म फैल जाता है, उसको ज़िंदगी भर परेशान करता है। प्रॉब्लम यह है कि इसके फैलने के चांसेस बढ़ जाते हैं आपस कम्युनिटी के बीच में। सवाल यह है कि फिर एट द लास्ट कोई ट्रीटमेंट है या नहीं है? बिल्कुल ट्रीटमेंट है। इस तरीके का कोई इन्फेक्शन होता है तो दोस्तों इसके लिए यहाँ पर ट्रीटमेंट जैसे यहाँ पर बोला जा रहा है इट्राकोनाजोल, इट्राकोनाजोल का यहाँ पर यूज़ किया जाता है, है ना। लेकिन ध्यान रखना है, आपने मॉनिटर करना होगा कि इसका कोई बुरा असर तो नहीं हो रहा है।
इसके साथ साथ कुछ एंटी फंगल दवाइयाँ वगैरह आप यूज़ कर सकते हैं। जितने लक्षण हैं उसको पहले टारगेट कीजिए, उसको ख़त्म करने की कोशिश कीजिए, इससे यहाँ पर आपका ट्रीटमेंट के अंदर में काफ़ी सारा इंप्रूवमेंट नज़र आएगा। ठीक है, चलिए तो दोस्तों ये थे आज के हमारे कुछ न्यूज़ आर्टिकल। धीरे धीरे इसमें आर्टिकल्स बढ़ेंगे, कुछ ओपिनियन बेस्ड आर्टिकल्स में लेकर आऊँगा, आपको मज़ा आने वाला है आने वाले समय पर इस पर्टिकुलर वीडियो में। लेकिन अभी के लिए कुछ प्रैक्टिस क्वेश्चन है दोस्तों, चलिए देखते हैं आपने कितने अच्छे से पूरे लेक्चर को सुना है सुना है। क्वेश्चन नंबर वन आपके सामने है, लेक बोलसेना सबसे बड़ा वॉल्केनिक लेक है यूरोप के अंदर में, ये कौन से देश में लोकेटेड है? Option number A Germany, B France, C Italy या फिर डी स्पेन। बताओ इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। बहुत ही सिंपल क्वेश्चन। अगला प्रश्न बात करता है होवर फ्लाइज के बारे में। होवर फ्लाइज को लेकर दो स्टेटमेंट्स आपके पास, बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला स्टेटमेंट बोलता है कि जो होवर फ्लाइज हैं ये सॉफ्ट बॉडी इंसेक्ट होती हैं, है ना, जो कि यहाँ पर प्लांट के सेप वगैरह को खाने का काम करती हैं। दूसरा, जो होवर फ्लाइज है दुनिया भर में पाई जाती हैं, टेम्परेट रीजन से लेकर ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट तक। तो बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option number A one only, B two only, C दोनों सही है या डी दोनों गलत हैं। अगला प्रश्न इंटरेस्टिंग है, बात करता है Pinaka M K three weapon system के बारे में। तो Pinaka M K three weapon system को लेकर अगेन दो स्टेटमेंट से बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला आ, ये बोलता है कि एक मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है। दूसरा, ये जो सिस्टम है दोस्तों ये बहुत ही ज़्यादा घातक अटैक कर सकता है हमारे जो टारगेट्स हैं, ऐसा टारगेट जो हमसे 2000 किलोमीटर दूर भी मान लो दुश्मन है उसको भी अटैक कर सकता है। तो बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, B two only, C दोनों सही है या फिर डी दोनों गलत हैं। Now next question बात करता है ट्राइकोफाइटन एंडोटेनेई के बारे में, जिसके बारे में अभी हम डिस्कशन कर रहे थे। उसको लेकर फिर से दो स्टेटमेंट्स आपके सामने, बताइए कौन सा स्टेटमेंट सही है। पहला, ये एक प्रकार का डर्माटोफाइट है जिसको हम कई बार रिंग वॉर्म के नाम से भी जानते हैं। दूसरा, इसको ठीक किया जा सकता है इट्राकोनाजोल का यूज़ करके, थोड़ा क्लोज मॉनिटरिंग करनी है, इसका यूज़ करके ठीक हो सकता है। तो बताइए दोनों में से कौन सा स्टेटमेंट सही है। Option A one only, B two only, C दोनों सही है या फिर डी दोनों के दोनों गलत हैं। Now next question यहाँ पे बात करता है जुआंगा ट्राइब के बारे में। तो जुआंगा ट्राइब जो है हाल ही में खबरों में देखने को मिली है, तो ये स्पेशली भारत के कौन से राज्य में रहती हैं ये आपने बताना है। Option number A Karnataka, B Meghalaya, C Madhya Pradesh या फिर डी ओडिशा। नाउ अगले प्रश्न पर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन बात करता है एक्सरसाइज मित्र शक्ति के बारे में। तो ये जो एक्सरसाइज मित्र शक्ति है इसको हाल ही में भारत और दूसरा कौन सा देश है जिसके बीच में कंडक्ट किया गया है ये आपने बताना है। ऑप्शन नंबर ए रशिया है, बी नेपाल है, सी इंडोनेशिया है या फिर डी श्रीलंका है। बताइए इसका सही उत्तर क्या होना चाहिए। तो दोस्तों ये थे हमारे सारे के सारे क्वेश्चंस। I hope आप लोगों ने सभी क्वेश्चंस को बिल्कुल सही सही अटेम्प्ट किया होगा। अब चलिए एक एक करके सभी क्वेश्चन के आंसर मैं आपको बता देता हूं ताकि आप चेक कर सकें, रीमैच कर सकें, देख सकें कितने क्वेश्चन सही किए हैं और कितने गलत किए हैं। आखिरी वाले क्वेश्चन से हम आंसर को देखना शुरू करेंगे। तो यहाँ पे पूछा गया था एक्सरसाइज मित्र शक्ति के बारे में। तो भाई कौन से कौन से देश के बीच में होता है? सिंपल सी बात है, अभी हमने पढ़ा भारत और श्रीलंका के बीच में होता है, तो इंडिया तो मेंशन है। दूसरा कौन सा देश है दोस्तों? Option number D Sri Lanka.
फिर अगले प्रश्न में पूछा गया जुआंगा ट्राइब के बारे में, हाल ही में खबरों में देखने को मिली है ट्राइबल कम्युनिटी, तो बताइए कौन से राज्य में करंट समय पर रहते हैं, तो ऑप्शन नंबर डी ओडिशा इसका सही उत्तर है। फिर आपसे पूछा गया है ट्राइकोफाइटन एंडोटेनाई के बारे में, बताइए दो स्टेटमेंट्स है, दोनों में से कौन सा सही है, तो इसका सही उत्तर ऑप्शन नंबर सी है, बोथ वन एंड टू, दोनों के दोनों स्टेटमेंट सही है कि जी बिल्कुल यहाँ पर एक डर्मोटाफाइट है जिसको हम रिंगवॉर्म के नाम से भी जानते हैं और इट्राकोनाजोल का इस्तेमाल करके इसको ठीक किया जा सकता है, तो ये भी सही है। That is why option number C both one and two is the correct answer. फिर यहाँ पे आपसे पूछा गया Pinaka M K three weapon system के बारे में कि दो स्टेटमेंट है, बताइए दोनों में से कौन सही है। पहला, क्या ये मल्टी बैरल रॉकेट लॉन्चर है? जी बिल्कुल सही बात है, है ना, कई से रॉकेट एक साथ दाग सकता है। दूसरा, क्या 2000 किलोमीटर तक की रेंज इसकी? नहीं दोस्तों, 2000 किलोमीटर तक की रेंज नहीं है, अभी रेंज बहुत कम है, इसको हम एक्सपैंड करने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, ठीक है। तो यहीं पे पूरा गेम खत्म हो जाता है दूसरे वाले ऑप्शन का, बट पहला वाला सही है, that is why option number A one only is the correct answer. फिर आपसे नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया होवर फ्लाइज के बारे में। पहला बोलता है कि सॉफ्ट बॉडी इंसेक्ट होती हैं, नहीं सॉफ्ट बॉडी इंसेक्ट नहीं होता, ये बेसिकली यहाँ पर होवर फ्लाई जो है सॉफ्ट बॉडी इंसेक्ट को खाने का काम करता है, तो पहला स्टेटमेंट तो गलत है। दूसरा सही है, मैंने आपको बताया भी था कि जो होवर फ्लाइज हैं वैसे दुनिया भर में पाई जाती हैं, टेम्परेट रीजन से लेकर ट्रॉपिकल एनवायरनमेंट्स तक, तो that is why option number B two only is the correct answer. फिर आपसे पूछा गया लेक बोलसेना एक सबसे लार्जेस्ट वॉल्केनिक लेक है यूरोप की, ये कौन से देश में है, तो इसका सही उत्तर है ऑप्शन नंबर सी इटली, ठीक है। बाकी वॉल्केनिक लेक क्या होती हैं ये कॉन्सेप्ट मैंने आपको अभी थोड़ी देर पहले ही जस्ट समझाया है। तो ये था दोस्तों आज का हमारा पूरा का पूरा Current Affairs का एनालिसिस। आई होप आपको मज़ा आया होगा, बहुत सारी जानकारी मिली होगी। तो दोस्तों क्या स्कोर आया है आपका, नीचे कमेंट सेक्शन में अपना स्कोर ज़रूर से लिख देना। साथ ही साथ में दोस्तों जैसे ये वीडियो आपको पता है काफ़ी दिनों से रुक गया था यार, देखो हो ये रहा था ना कि वीडियो मैंने रोक दिया था, ज़्यादा अच्छा रिस्पॉन्स भी नहीं था, फिर लोगों का कहना भी था आ, कि सर दोनों वीडियो को मर्ज कर दो। मैंने कोशिश की यार दोनों वीडियो को मर्ज करने की, बट ऐसा पॉसिबल नहीं हो पा रहा। तो मेरा द हिंदू का वीडियो यहाँ पर मॉर्निंग में डेली डाल रहा था, वो चल रहा था, बट मेरे को इतने सारे कॉमेंट्स आए, मतलब एक्सपेक्टेड नहीं था मेरी साइड से, और डेली हो रहा है ये, तो मैंने सोचा यार वापस से शुरू करना चाहिए, ठीक है। काफ़ी लोगों के थ्रू एडवाइस दी गई सर शुरू कीजिए और इसमें कुछ आर्टिकल्स और ऐड कीजिए, थोड़ा सा एक्सपैंड कीजिए वीडियो को, तो हेल्प मिलेगी सभी लोगों को। तो कुछ और जो न्यूज़ आर्टिकल्स हैं या कुछ और हमारे रिसोर्सेज हैं धीरे धीरे इसमें ऐड करूंगा। कल से मैं आपको कुछ सोर्सेस वगैरह दिखाऊंगा भी इसमें कि कौन से आर्टिकल से क्या चीज़ें कवर हो रही हैं, तो ये बेस्ट वीडियो होगा, ठीक है। बाकी मेक श्योर करें चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, छः लाख सब्सक्राइबर्स का हमारा टारगेट है। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, आज के लिए bye bye, have a nice day, thank you and जय हिंद।